हेलो एंड वेल्कम दोस्तों एजुकेशन टेक्निक चाहां मैं आपसी का बहुत बहुत स्वागत है और दोस्तों आज की वीडियो में हम रेलबे के कुछ खास इंपोर्टेंट क्वेश्चिन के बारें बात करेंगे ये रेलबे के लिए नहीं अगली परिक्षाओं में आने की काफी ज्यादा संभावना है तो इस वीडियो को देखते रही लास्ट ते हम इनके आंसर के साथ आपको बताते चलेंगे तो सबसे पहले क्वेश्चन से डिस्कस करते हैं तो यहां पर दिखी पहला क्वेश्चन है हमारा कि गानी से हुए अगला क्वेश्चन यहां पर आजाता है यहां पर कांगरिस में किस अधिवेशन में सूरत विवाजन हुआ था यहां पर देख सकते हैं तो कांगरिस के किस अधिवेशन में सूरत विवाजन हुआ था तो इसका सही है आंसर है 23 जो है कंवेश्चन में अगला हमारा क्वेश्चन है यहां पर देख सकते हैं आप अपने कछ में एक उपग्राइब पृथिवी की चक्ल लगाता रहता है इसका कारण क्या है इसका कारण हुए जिसका आपके इंद्रिय ben इसके बाद हमारा अगला कॉचन यहाँ पर आ जाता है सुभाष चन भोस भारतियराष्टिक कांग्रिस के pouய कि repасть किर गो कि इसके बाद यहां पे हमारा अगला क्वाश्चन है कि सितंबर 1920 के कुलकत्ता के बिशेच अधिवेशन में गांदी जी के अशायोक की नीती अपनाने की प्रिस्ताओं का किस ने समर्थन किया था जी हं तुवjdungouse 2020 में कुलकत्ता में गांधी जी ने ईसायो की नीती का जो हां आधिवेशन की बात कही थी तो इसका समर्थन किस ने किया था इसका समर्थन किया था मुतिलाल नहरूजी ने इसके बाद हमारा अगला कोचा नहीं यहाँ पर देख सकते हैं आपकी नालंदा विशुवद्ध ध्यालाय में रतन सागर क्या था और अन्सटोर नालन्दाप बिल सुवेद्धियाला मैं रतन सागार करें कि पुस्त काले रतना सागर जो जो की था एक पुस्त काले था नालंदा विश्वेद्ध्याला में इसके बाद मारा अगला को अच्छा नहीं यहां पर कि धरातलिये सजावट की पित्रा ड्यूरा का सर्प्रिथम प्रिस्तुतिकर्ण किस ने किया था तो यहां पर इसका सही है एक मगषुरा का मकवरा था उसमें इसको सर्प्रितम प्रिस्तुतिकर्ण किया गया था इसके बाद हमारा अगला को चने यहां पर देख सकते हैं कि भारत की सबसे लंभी प्रियाद युपिये नदी कोणसी आ जिए तुट उप्रियाद सबसे लंब नदी नहीं सबसे ल यहां पर सबको पता होगा इसका जो आंसर है सभी पहले मानसराम से सबसे ज़्यादा बारिष वाला जो है जो एक हहला मैं इसके पार आगला सबसे ज्यादा बार्ष में होती है इसके बाद हमारा तो पाश्चमी बिभोग जो है उत्तर पाश्च में बर्सा होने का कारण यहां पर हमार अगला ुश्चन है कौन सी नदी छोटा नागपुर पठार में नहीं बहती है तो इसका अंसर है गोधाबरी नदी यहां पर अगला क्वेस्टन है का जी रंगा, राष्ट्य है यहां कि से लिए कौन नसाद का सब शिद्ड है तो यहां पे हमार अगला क्वेस्टन आ जाता है दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप कौन है तो इसका सही आंसर है इसके बाद मारे expect लंबा सबसे लंसे लं में गोरकपुर उत्तर प्रदेश में इस बाद हमारे अगला क्वस्च है कि लोग सबाँ में अंगल भाहरती आसे इसका सही आंसर है अनुचे 331 के द्वारा इसके बाद अगला question देख लेता है यहाँ पी हमारा अगला question है कि किस स्थान पर अलक नंदा तथा भागी रती नदी का संगम होता है अलकनंदा और भागी रती यानि कि दोनों मिलती है तो इसका सही आंसर है देव प्रयाग देव प्रयाग यानि कि अलहवाद में प्रयाग में यह जो है दोनों नदी अलकनंदा और भागी रती दोनों मिल जाती है इसके बाद हमारा अगला क्वाश्यान है कि नए राज्यों क स्थापना करने की बिधाय नहीं सकती, किसे प्राप्त है, सीधा सा आंसर है संसत, संसत को राज्यों की सीमाओं में परिवर्तन, नाम में परिवर्तन, ये सारी सकतियां प्राप्त रहती हैं, तो इसका सही आंसर है संसत, इसके बाद हमारा अगला को अचाने यहां पर देख सक यानि गानून पर अपनी संस्तुति देनी पड़ती है, इसके बाद मारा अगला क्वेश्व देखतें है कि संभीधान की अंतरगności अगणITY की रखचा कानून के समक्ष् तो इसके बाद अगला कोश्चन है हमारा यहां पर देख लेते हैं तो अगला कोश्चन है भारत के सम्मिदान की अंतरगत किसको राज्यों की सीमाओं को परिवर्दित करने की सक्टी प्राप्त जो हमने अभी बताया था कि संसत को नामों में परिवर्दित और सीमाओं में परिवर्दित की सक्टी प्राप्त है तो इसка सही आंशर हो जाएगा संसत अगला कोश्चन यहां पर देख सकते हैं कि लोकसभा समीदि की रिपोर्ट प्रिस्तुत की जाती है कहां पे लोकसवा में या रासवा में तो इसका सही आंसर है लोकसवा में लोक लेखा की समीति की रिपोर्ट प्रिस्तुत की जाती है इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है यहां पे देख सकते हैं आप कि अनुच्छित 108 के अंतरगर्थ लोकसवा और रासवा की सही बैठक आहूत की जाती है तो इसके बाद यहां पे उत्तर देख लेता है तो इसका सही उत्तर है राष्टपती की दार राष्टपती की जारा लोकसवा और राष्टसवा की बैठक वो प्रिस्तुत की जाती है अंस्तिते यह? राश्टिय उधमता और समरत्धी पर बाल दिया गया समरत्धी वाल देथे वह कौन इसका सही आंसर है नौवी योजन थी जिसमें इस समानता और सामाज नयाय पर बल दिया गया इसके बाद हमारा अगला कोच्छा नहीं यहां पर देख सकते हैं कि किरसी छेत का सीर्स बैंक है तो इसका सभी आपको पता होगा कि नाबाड इसका किरसी का सीर्स बैंक यानिकी सबसे वड़ा किरसी के लिए लोन देता है यानि सभी किरसी की बैंक को लोन देता है उसका सही उतर नाबाड तो यहां पर इसका सही आंसर हो जाए अगला हमारा क्वाच्छा नहीं कि सदा बाहर क्रांती भारत में कि उत्पादन बढ़ाने के लिए प्रियोग में लाएगे इसका अस्रे किस को जाता है यानि कि सदावा कन या पिरकांती सेखते ऑने पिब्लबर अधर कृष्ण क्रेडिटिम स्वाविनाथन भारत में। तरह सन 1998 से 1999 में है इसके अगला क्वेश्चन है हाइड्रोजिन बंब विक्सित किया था यानसर एड़वर्ट टेलर द्वारा तो यह काफी बार आभी चुका है कि एड़वर्ट टेलर ने जो है फ़ेटस्राय तब इसके बास कोन था। यानी कि पहले गवर्नर थी अब जो है हो गई थी वो पहला बायिसराय कोन था तु उँ था लोड कंग यहां दो लोड गय भारत का पहला ब्रेटस्राय था एडा क्वीमारा देख सकते हैं यहां समुद्री खरपतवार किसका महत्मुशूत है इसका सही आंसर है आयोडीन का अगला क्वेश्चन है भारत में आर्थिक सर्विक्षन प्रकासित किया जाता है आर्थिक सर्विक्षन किसकी द्वारा प्रिस्तुत किया जाता है या प्रकासित किया जाता है इसका सही आंसर है ब बहार में टीवी पर जो समाचार आये थे सबसे पहली बाद वो किस ने पढ़े थे वो पढ़े थे प्रतिमा पूरी ने इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है यहां पे देख सकते हैं कि नाभी की यह संयंत्रों में ग्रेफ हाइट का उपयोग किया जाता है बिमंदक की त नाम भेजा गया था जानवर को उसका नाम क्या था वो जानवर क्वाण था यहां पर लेका नाम की कुटिया जोकी सथी याणि ग्यारा में भेजी गई थी सबसे पहले अगला क्वेश्चन है यहां पर भारत के काउन से म 색깔 सब्सक्राइब नहीं इसके बाद अगला हमारा क्वस्टन है कि इस्षु का सोबा मिशन कौन सा था जो सोबा मिशन बूinstı फूर ऑप पी एस ब्ल कवस्टन यहां पर देख लेते हैं तो हमारा अगला क्वस्टन कौंसे isirt me क्वंसे वीटामिन सरीर में भण नहीं होते हैं which हम B パ ऑ रीडियं deep की आपको पता हुआ ते रोडी रोडी गी खोज ती लोडवर की खूझकई उसका है तो इसे आप याद करन ACE कि रोबर्ट पीरे और मैडम क्यूरी ने रेडियम की खोज की थी इसके बाद अगला कोचन सुवास्चन बूष को किसने सबसे पहले नीता जी के कर सम्मूद किया था तो दूस्त तो आपको पता है जब सुवास्चन बूष जर्मनी गयते तो जर्मनी में एडॉल्फ हिटलर हिटलर ने जो है नीता जी सबसे पहले सुवास्चन को कहा तत्य यानिकी नीता जी सबसे पहले किसने का एडॉट हिटलर ने अगला कोचन यहां पर हम देख लेते हैं तो यहां पर देखी अगला कोचन हमारा है बहमनी समराज का अंतिम समराट कौन था बहमनी समराज कुंध था तो इसका सही आंसर है कलीम उलसा जो है पह्मनी समराज का अंतिम समराट था इसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा भूपाल गैसकांट कम अब शिप्रियाद करने हों कि यह जाधा तर पूछे जाना वाला जिसका सही आंसर है दो और तीन दिसमबर 1984 की आधी रात को यहां तो दो और तीन दिसमबर की उतनी सच्वरासी की आधी रात को इसमें कौन सी चोड़ गई थी तो इसमें आपको याद आखना कि मिथाइल आईसुसाइड इसमें जोए लेक हुई थी अगला कोश्चेन है आप गया है यहां पर देख लेए कि किस भारतिय जेल को नाशनल हैंट साइट गोस्त किया है तिसकिन यांसर अंदमान जेल आर्मान जेल आपको पदाा यह कि काला-पानी जाऊंदाये इसका सही आणसर अगला कोट नियां पर देख लियता है जीवन वी मा को राष्ट्य कप किया गिएवाइस सही आंसर है कि नियुक्त चाहँ इसे अपना नाम दें नियुक्त सरकारी वन गई अगला कोट यहांप rules कि कि Asia Pacific Economics Corporation की स्थापना कप की गई अठरासु नवासी में इसके बाद अगला कोश्चन है हमारा ओजोन दिवस किस दिन मनाया जाता है तो ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है अगला कोश्चन है आपको याद रखना है कि महराश्ट की पस्चमी गाट किस नाम से जाना जाता है महराश्ट का ज्युक्त पस्चमी गाटा है करना हो भारत कीतनी राज्य है उनकी सभी राज्यों की राज्धानिया आपको याद कर लीनी है तो इसका सही आंसर इटा नगार अरुणाचल प्रदेश की यूराजधानियों उसका नाम है इटा नगार अगला क्वेश्चन है यहाँ पर सब्सक्राइबर ट्रंक डाइलिंग यहाँ अगला क्वेश्चन यहाँ पर है मेरी कॉम का संब्सक्राइबर बॉक्सिंग से है तो काभी पॉपलर है तो आपको पता हूना चाहिए इनका संब्सक्राइब सब्सक्राइब में सब्सक्राइब सब्सक्राइब बहाबस माली अगला कोश्चन है थौमस कब किस खेल से संब्सक्राइब थॉमस कप जो दिया जाता है वो इस किस खेल से सम्बन देता है तो वो है बैडमिंटर से अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहां पर हमारा अगला क्वेश्चन है तो जो कि यह कारवन के ठोस रूप को किस नाम से जाना जाता है कारवन का जो ठोस रूप है उसे किस नाम से जाना जाता है उसे जाना जाता है ड्राई आइस की नाम से जोकि ड्राई आइस ड्राई हो जाता है तो आप याद रख से को कि जो कारवन का ठोस हो गया तो वो हो गया ड्राई आइस तो ड्राई आइस की नाम से आप जाना जाता है कार्बन के ठोस रूप को अगला कोश्चन है भारत का सबसे बड़ा सेन अबाड कुन सा है भारत का सबसे जो है बड़ा सेन अबाड यान की सबसे बड़ा जो है सेन यानि अबोड है परंबीर चक यानि की भीरता के लिए दिया जाने वाला सबसे बड़ा अबोड है परंबीर जिसका सही आंसर है परमिचक अगला कोश्चन है हमारा साह नामा किसके द्वारा लिखा गया है साह नामा किसके द्वारा लिखा गया है जिसका सही आंसर है फिर्दौसी ने जो है साह नामा को लिखा है अगला कोश्चन यहाँ पर देख लेते हैं तो अगला कोश्चन है कौन कोसा मिनेरल प्लाष्टर ऑफआरस बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला में एक अस्वा शक्ती में कितनी बाठ होते हैं। शाष्चो 46 बाट होते हैं एक अस्वसक्ति इस एक अस्वसक्ति में अगला क्वेश्चन हमारा है दुनिया में काफी का सबसे ज्यादा उत्पादन करने वाला देश कौन सा है काफी यानि आप जानते हैं काफी आप पीते होंगे तो इसका सही आंसरा ब्राजील में सबसे ज् अगला कोच्चन यहां पर देख सकता है रवांडा की राजधानी का नाम क्या है रवांडा की राजधानी कि गाली आप याद रखे गई जो हंड़ी परसंट लगभग आएगा अगली क्वेश्चन में तो आप से याद रख लेजेए आपको पॉपुलर जो देश है जो अ जरी यह उन्हें आपको देश की राजधानी और करण्सी याद रख लिनी चाहिए तो नकिला रवांडा की राजधानी कि गाली अगला कोच्चन है बी सी वह चित में बी सीरग और श्रीया बीसी रॉब ॉबॉइजे में निया तो मेंडिशन जिट में यहां अबॉड दि अगला कोच्छा इन रो होंग सब किस खिल से समधिये धcribe राइंग सब किस खिल से सम नोइल से नृकर अ सब थिस रहो ईंग सब जैखिल सम ग Pakनद सम ने तर राइंग सब छोनिड ए मिका ख 쪽व गला कम सबके सबbaarल्लें फिलम मजम शोग बार्लिन फिल्मों सब में पुर्षकार पाने वाली पुर्षकार पाने वाली पुर्षकार पाने वाली महला थी अगला क्वेशन यहां पर देख लेता है भारत के पुर्षम राष्ट्पती कौन थे भारत के पुर्षम राष्ट्पती आपको सब को बताई होगा कि राजिन प्रशाथ थे और भारत के प्रदम प्रधानमंत्री कों थे तो इसका सही आंसर है पंडित जवाल लाने तो दोस्तों यह थे आज की कवर्सन उम्मी आपको पसंद आयोंगे अगर पसंद आये तो वीडियो को लाइक किजिए इस करना ना भुलिए और अधुदे सारी मोस्ट नेसारी सकक्राव बहुत बहुत धन्यवाद